Hello friends, welcome back in my new video. और मैं हूं एस के अग्रवाल और आज अपन बात करेंगे जो ACF का जो पेपर हुआ था अभी, उसमें बोटनी सब्जेक्ट के बारे में अपन डिस्कस करेंगे। इसमें बोटनी का एक सब्जेक्ट का पेपर हुआ था जिसमें 120 क्वेश्चन दिए गए थे। 120 क्वेश्चन जो भी हैं उसको अपन दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। और ये जो क्वेश्चन है वो जो भी स्टूडेंट्स या जो फ्रेंड्स हैं जो असिस्टेंट प्रोफेसर के एग्ज़ाम तक की प्रिपरेशन कर रहे हैं उन सभी के लिए भी काफ़ी हेल्पफुल होगा कि किस प्रकार के जो बोटनी से अभी हाल ही में RPSC ने क्वेश्चन पुटअप किए हैं या किस प्रकार के क्वेश्चन बन सकते हैं अपने लिए, तो उन सभी के लिए अपन ये पेपर को लेके आए हैं। और जो भी स्टूडेंट्स इस एग्ज़ाम में अपीयर हुए थे वो भी इस पेपर को सॉल्व कर सकता है। तो अभी अपन स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर। जैसे अपन सबसे पहले स्टार्ट करें, Which among the following plant growth regulator is associated with Richmond Land effect? तो जो इससे पूछा है कि कौन सा जो हार्मोन है वो किससे रिलेटेड है, कौन से इफेक्ट से रिलेटेड है, तो यहाँ पर पूछा है रिचमोंड लैंड इफेक्ट। और रिचमोंड और जो लैंड है, दोनों साइंटिस्ट जो थे इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था किस पे, सेनेसेंस पे, कि अगर किसी भी प्लांट की लीव्ज है वो धीरे धीरे एक एज के बाद झड़ने लगती है या फॉल होने लगती है, तो उसके लिए उसको रोकने के लिए जो इफेक्ट देखा गया था कि सेनेसेंस को डिले करें अपन या सेनेसेंस को कुछ टाइम तक अपन डिले करें या रोकें, तो उसके लिए कौन सा हार्मोन है वो रेस्पॉन्सिबल है। तो उसके लिए रेस्पॉन्सिबल हार्मोन जो है वो कौन सा था, साइटोकाइनिन था। और साइटोकाइनिन जो है वो क्या करता है, सेनेसेंस को डिले करता है, क्लोरोफिल के मॉलिक्यूल है उनके डिग्रेडेशन को रोकता है, जिसके कारण से लीफ वो काफ़ी लॉन्ग टाइम तक ग्रीन बनी रहती है और अपना येलो कलर कन्वर्ट नहीं करती है। तो जो सेनेसेंस को डिले करने का जो इफेक्ट है उसे क्या बोलते हैं अपन, रिचमोंड लैंड इफेक्ट बोलते हैं। और ये किसके कारण से होता है, तो यहाँ पर इसका राइट आंसर आ जाएगा फोर्थ, साइटोकाइनिन।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, first stable product of Hess Slack cycle is. तो जो हैस स्लैक साइकिल है वो अपन किसे कहते हैं कि जो सी फोर पाथवे है उसको अपन हैस स्लैक पाथवे कहते हैं। तो ये कौन से में पाया जाता है? सी फोर प्लांट्स में पाया जाता है। और सी फोर प्लांट्स का जो फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट है वो कौन सा होता है? चार कार्बन का मॉलिक्यूल होता है। और चार कार्बन का मॉलिक्यूल है वो कौन सा होता है? ऑक्जेलो एसिटिक एसिड होता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो कौन सा आ जाएगा? ऑक्जेलो एसिटिक एसिड। तो ये अपना इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, three question, diffusion pressure deficit of a plasmolysed cell is always. अपन बात करें कि जो डीपीडी है, डीपीडी के बारे में पूछा है, डीपीडी का मान जो है वो किसके रेफरेंस में पूछा है? प्लाज्मोलाइज्ड सेल। तो प्लाज्मोलाइज्ड सेल किसे कहते हैं अपन कि जब किसी भी सेल को अपन किसी भी ऐसे सॉल्यूट में डालते हैं जिसके कारण से बाहर की कंसंट्रेशन कैसी हो, अधिक हो सॉल्यूट की, जिसके कारण से सेल का जो लिक्विड है वो या वाटर है वो बाहर की तरफ निकलने लगता है, जिसके कारण से सेल है वो कैसी हो जाएगी, प्लाज्मोलाइज्ड हो जाएगी। और प्लाज्मोलाइज्ड होगी तो उसका अपन देखें कंडीशन के अंदर तो उसका ऑस्मोटिक इसका अपन ट्रिगर प्रेशर देखें तो ट्रिगर प्रेशर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। क्यों? क्योंकि उसका पूरा लिक्विड या जो वाटर है या वाटर है अपन कहें वो बाहर निकल गया, जिसके कारण से इसका ट्रिगर प्रेशर जीरो है। तो ऐसी सेल के अंदर किसी प्रकार का कोई प्रेशर क्रिएट नहीं है तो वहाँ पर अपन कहेंगे कि जो इसका डीपीडी का मान है वो कितना होगा, इक्वल टू ऑस्मोटिक प्रेशर। तो इसका जो मान आएगा डीपीडी का मान कैसा होगा, इक्वल टू ऑस्मोटिक प्रेशर होगा। तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, fourth, deficiency of which micronutrient is responsible for heart rot of beet root. तो जो heart rot of beet root है उसके कौन से माइक्रोन्यूट्रिएंट की डेफिशिएंसी के कारण से करेक्टर देखने को मिलता है या ये डिजीज़ देखने को मिलती है, तो यहाँ पर आ जाएगा डेफिशिएंसी ऑफ बोरोन। बोरोन की डेफिशिएंसी के कारण से heart rot of beet root देखने को मिलता है। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा अपना फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, the photosynthetically active radiation is the part of electromagnetic radiation that can be used as source of energy for photosynthesis by the green plants. तो जो ग्रीन प्लांट्स है फोटोसिंथेसिस के लिए कौन सी फोटोसिंथेटिकली एक्टिव रेडिएशन को यूज में लेते हैं उसके बारे में पूछा गया है। It is in the spectral range between. तो जो स्पेक्ट्रम रेंज है वो किसके बीच में देखने को मिलती है? तो अपन विजुअल रेंज की बात करेंगे तो विजुअल रेंज जो है वो कौन सी होती है? 400 से लेकर 700 नैनोमीटर के बीच में होती है। और जितने भी प्लांट्स हैं वो एक्टिवली यूज में लेते हैं विजुअल रेंज को 400 से 700 नैनोमीटर की। तो इसका राइट आंसर जो है वो कौन सा आ जाएगा? फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, सिक्स क्वेश्चन की, respiratory quotient R Q is more than 1। तो जो आर क्यू का मान अगर एक से अधिक है in case where respiratory substrate is, तो जब आर क्यू का मान एक से अधिक है तो रेस्पिरेटरी जो सबस्ट्रेट होता है वो क्या होगा? तो अपन देखें कार्बोहाइड्रेट का जो मान है वो 1 होता है और फैट और प्रोटीन्स है उनका एक से कम होता है। लेकिन जो ऑर्गेनिक एसिड है, ऑर्गेनिक एसिड का जो आर क्यू का मान है वो कैसा होता है? हमेशा एक से अधिक होता है। तो यहाँ पर जो पूछा है उसका राइट आंसर कौन सा जाएगा? जो रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट है जिसका आर क्यू का मान एक से अधिक है तो वो कौन सा हो गया अपना? ऑर्गेनिक एसिड। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? 3 होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें 7, ecology of individual is known as. किसी भी एक इंडिविजुअल की इकोलॉजी के बारे में अपन बात करें तो वो क्या होगा? ऑटो इकोलॉजी अपन उसे कहते हैं। उस स्टडी को अपन क्या कहते हैं? ऑटो इकोलॉजी कहते हैं, जिसमें किसी एक इंडिविजुअल पर्सन या एक इंडिविजुअल चीज़ के बारे में अपन डिस्कस करेंगे या इकोलो उसकी इन्वायरमेंट के बारे में अपन उसकी डिस्कस करेंगे या उसके इकोलॉजी के बारे में बात करेंगे, तो उसे अपन क्या कहेंगे? ऑटो इकोलॉजी। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा 1। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें 8 number, which among the following is used for ex situ conservation of plants. तो जो प्लांट का कंजर्वेशन करते हैं अपन दो प्रकार से अपन देखते हैं, एक एक्स सिटू और दूसरा इन सिटू। तो यहाँ पर एक्स सिटू है, इन सिटू का अपन डिस्कस करें तो इन सिटू भी काफ़ी बार पूछा जाता है कि इन सिटू कोई भी एक नेचुरल एरिया है जिसमें कोई भी जो ऑर्गेनिज्म है वो नेचुरल तरीके से, तरीके से सर्वाइव करता हो, तो उसी एरिया को अपन क्या करते हैं, रिजर्व में कन्वर्ट कर देते हैं या उसके चारों तरफ एक बाउंड्री क्रिएट कर देते हैं, तो उसे तो अपन कहते हैं इन सिटू कंजर्वेशन, जिसमें ऑर्गेनिज्म नेचुरली प्रेजेंट हो।
तो वो तो इन सिटू। लेकिन एक ऐसी कंडीशन हो जिसमें एक आर्टिफिशियल ऐसा इन्वायरमेंट क्रिएट किया जाए और तथा उसमें ऑर्गेनिज्म या प्लांट्स को उसमें मेंटेन किया जाए कि उनको ये लगे कि यहाँ पर उनका एक नेचुरल हैबिट है या नेचुरल एक इन्वायरमेंट है। तो आर्टिफिशियल तैयार किया गया एक एरिया, तो जिसे अपन क्या कहेंगे, एक्स सिटू कंजर्वेशन कहते हैं। जैसे अपन बात करें जो एनिमल जू है जिनके अंदर चिड़ियाघर है या और भी जू की बात करें अपन, वो सभी कैसे होते हैं, एक्स सिटू होता है। अपन बोटनिकल गार्डन की बात करें जो अलग-अलग एरिया से लेकर अपन प्लांट को क्या कराते हैं, वहाँ पर ग्रोथ कराते हैं, जिनके कारण से एक बोटनिकल गार्डन तैयार किया जाता है। तो बोटनिकल गार्डन भी क्या है, एक एक्स सिटू कंजर्वेशन का एग्जाम्पल है। तो यहाँ पर राइट आंसर आ जाएगा अपना बॉटनिकल गार्डन। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करें, 9, which of the following process is absent in C four plants. C four plants में से इनमें से कौन सा पाथवे या कौन सी चीज़ है जो एब्सेंट है। तो अपन सी फोर प्लांट्स के बारे में बात करें कि सी फोर प्लांट्स हैं वो अपनी किसके लिए अपन जानते हैं उसको कि जो रेस्पिरेशन है या फोटोसिंथेसिस है उसकी एफिशिएंसी उसमें काफ़ी अच्छी होती है। लेकिन क्यों होती है? क्योंकि उसमें फोटो रेस्पिरेशन को वो इग्नोर करते हैं या फोटो रेस्पिरेशन कैसा है, एब्सेंट है। इसलिए सी फोर प्लांट्स की बात करेंगे तो अपन उसमें कौन सी चीज़ एब्सेंट है, फोटो रेस्पिरेशन। तो इसका राइट आंसर कौन सा आ जाएगा, बी आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, the only enzyme of Krebs cycle which is not present in matrix, कि एक ऐसा एंजाइम जो मैट्रिक्स में तो क्या होगा, एब्सेंट होगा, but is present in the inner membrane of mitochondria, mitochondria की इनर मेम्ब्रेन में प्रेजेंट हो तो वो कौन सा होता है। अपन जब ईटीएस का पाथवे पढ़ते हैं जो सेकंड टाइप का कॉम्प्लेक्स होता है, जैसे अपन उसे बोलते हैं सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेज, तो सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेज को डायग्राम को अपन डिनोट करते हैं इनर मेम्ब्रेन की दसिव स्ट्रक्चर या इनर मेम्ब्रेन के अंदर की तरफ अपन इसे शो करते हैं डायग्रामेटिकली। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर कौन सा आ जाएगा, सक्सीनिक एसिड डिहाइड्रोजिनेज। ठीक है, तो यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा 1, जो कहाँ पे देखने को मिलता है, इनर मेम्ब्रेन के अंदर प्रेजेंट होता है, माइटोकॉन्ड्रिया की इनर मेम्ब्रेन में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, Eleven number, which of the following growth regulator is responsible for climacteric respiration. Climacteric respiration को अपन देखें कि जैसे जैसे जो फ्रूट है उनमें रिपेनिंग आती है या जो मेच्योरिटी आती है या जो पकते हैं उस टाइम में उस रेस्पायरेशन को कहते हैं अपन क्लाइमेट्रिक रेस्पायरेशन, जिसके कारण से धीरे धीरे फ्रूट के अंदर मिठास और एक मेच्योरेशन देखने को मिलती है। तो ये जो रिपेनिंग है फ्रूट्स के अंदर वो किसके कारण से या कौन से हार्मोन के कारण से देखने को मिलती है, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा इथाइलिन गैस के कारण से। तो यहाँ पर क्लाइमेट्रिक रेस्पिरेशन के लिए रेस्पॉन्सिबल जो हार्मोन है वो कौन सा आ जाएगा, इथाइलिन गैसियस हार्मोन। तो इसका राइट आंसर है four, ethylene hormone. Next question की बात करें ट्वेल्व है, during night succulent plants store carbon dioxide in which form. तो जो सेकुलेंट प्लांट्स हैं ये अपन कॉमन जानते भी हैं, जिन्हें, जिनके अंदर कैम पाथवे पाया जाता है और कैम पाथवे जो है उसमें स्टोमेटा है वो नाइट के अंदर खुलते हैं और नाइट के अंदर उनमें जो प्रोसेस होती है कार्बन डाइऑक्साइड का फिक्सेशन होता है, तो उसमें किस फॉर्म के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड को फिक्सेशन किया जाता है या उसको स्टोर किया जाता है, तो अपन बात करें तो इसमें ऑर्गेनिक एसिड के रूप में स्टोरेज किया जाता है, लाइक मैलिक एसिड। तो इसका राइट आंसर कौन सा जाएगा, ऑर्गेनिक एसिड। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें thirteen, which statistical test is used for detection of linkage and segregation ratio. तो जो स्टैटिकल टेस्ट है जिसमें अपन किस चीज़ को डिटरमाइन कर रहे हैं यहाँ पर, एक तो लिंकेज को और एक सेग्रीगेशन रेशियो को। लिंकेज एंड सेग्रीगेशन रेशियो को निकालने के लिए कौन सा स्टैटिकल टेस्ट है वो यूजेबल होता है, तो यहाँ पर जो अपना है राइट आंसर वो आ जाएगा काई स्क्वायर। तो काई स्क्वायर टेस्ट को यूज में लिया जाता है लिंकेज एंड सेग्रीगेशन रेशियो को डिटरमाइन करने के लिए। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा three, chi square test. Next question के बारे में डिस्कस करें, in oxidative phosphorylation ATP is formed. तो जो ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन है जहाँ पर एटीपी का फॉर्मेशन होता है, तो एटीपी का फॉर्मेशन होता कहाँ है, F one F zero particles और F one F zero particles जो हैं, जो अपन नॉर्मली कहें एफ वन पार्टिकल ही कहें, क्योंकि एफ जीरो पार्टिकल जो है वो उसकी नीचे वाला जो स्टॉक होता है उसका बोलते हैं, जो मेम्ब्रेन के अंदर दसा होता है। और ये जो एफ वन पार्टिकल है वो कहाँ पे होता है, जो माइटोकॉन्ड्रिया की इनर मेम्ब्रेन है उसके अंदर प्रेजेंट होता है और मैट्रिक्स साइड में प्रेजेंट होता है। और जैसे जैसे प्रोटॉन का पंप होता है इनर मेम्ब्रेन स्पेस से इस एफ वन पार्टिकल के थ्रू वैसे वैसे एटीपी का फॉर्मेशन किया जाता है। तो यहाँ पर अपन बात करें एटीपी का फॉर्मेशन कहाँ पे होता है, on F one particle located on the cristae in the inner membrane. तो यहाँ पर ये किसकी मेम्ब्रेन है, माइटोकॉन्ड्रिया की इनर मेम्ब्रेन है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर आ जाएगा वन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें fifteen, precursor of indole acetic acid. अब इंडोल एसिटिक एसिड कहें या फिर अपन ऑक्सिन कहें, ऑक्सिन और इंडोल एसिटिक एसिड का जो प्रिकर्सर है वो कौन सा एमिनो एसिड है, तो वो आ जाएगा ट्रिप्टोफैन एमिनो एसिड। क्यों? क्योंकि ट्रिप्टोफैन जो एमिनो एसिड है उसकी साइड चेन में इंडोल रिंग प्रेजेंट होती है और इंडोल रिंग के प्रेजेंट होने के कारण से इसका जो प्रिकर्सर है ऑक्सिन का वो कौन सा होता है, ट्रिप्टोफैन होता है। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा ट्रिप्टोफैन। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करें sixteen, common cultivated wheat is an example of. जो अपन वीट के बारे में बात करें, जो अपन नॉर्मली अपन खाते हैं या जो कल्टीवेट करते हैं या उगाते हैं, तो वो कौन सा होता है, वो हमेशा होता है उनका जो फॉर्मेशन के बारे में बात कर रहा है कि फॉर्मेशन किस प्रकार का उनका, तो फॉर्मेशन होता है उनका एलो पॉलीप्लोइडी। ठीक है, मतलब काफ़ी अधिक जो वेराइटीज़ हैं वीट की वो काफ़ी आपस में आपस में इनब्रीडिंग करके या फिर उनका जो हाइब्रिडाइजेशन है उनके कारण से एक वैरायटी तैयार हुई है जिसे अपन नॉर्मल वीट के रूप में जानते हैं। तो वो किस प्रकार का उनका फॉर्मेशन है, एलो पॉलीप्लोइडी है और कितने नंबर क्रोमोसोम है, बयालीस है और हेक्साप्लोइड है। तो इसमें राइट आंसर इसका आ जाएगा फोर्थ, एलोप्लोइडी। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करें seventeen, the smooth endoplasmic reticulum is the major site of major site for synthesis of. तो जो सिंथेसिस किसके लिए रेस्पॉन्सिबल है, क्योंकि अपन एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बारे में डिस्कस करते हैं, तो जो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो है उनमें तो उनके ऊपर तो प्रेजेंट होते हैं राइबोसोम्स और उनका जो फंक्शन है वो क्या होता है, प्रोटीन का सिंथेसिस। लेकिन स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का जो फंक्शन अपन देखें तो सिंथेसिस ऑफ लिपिड, लिपिड के बायोसिंथेसिस के लिए रेस्पॉन्सिबल होती है और ऑक्सीडेटिव जो मॉलिक्यूल है उनको डिटॉक्सिफिकेशन का काम करता है, तो डिटॉक्सिफिकेशन ऑफ टॉक्सिन्स। तो यहाँ पर इसका अपना ऑप्शन है major site for synthesis of lipid, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा lipid. Next question के बारे में देखें, which among the following is a commonly used method for intra specific transfer one और फ्यू जीन्स। तो जो जीन्स का ट्रांसफ़र करने की बात कर रहे हैं अपन इंट्रा स्पेसिफिक, तो वो जो मेथड है उसे अपन क्या कहेंगे, इंट्रा स्पेसिफिक ट्रांसफ़र को, तो उसके बारे में बात करेंगे। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा वन और फ्यू जीन्स। तो कुछ जीन्स को ट्रांसफ़र करने के लिए तो यहाँ पर आ जाएगा बल्क मेथड, जीन ट्रांसफ़र करने का बल्क मेथड है वो रेस्पॉन्सिबल होता है। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करें। 19, during translation process which enzyme is responsible with activation of amino acid. तो एमिनो एसिड को एक्टिवेशन करने के लिए जो फर्स्ट एंजाइम है वो रेस्पॉन्सिबल कौन सा है, amino acyl T R N A synthetase, amino acyl T R N A synthetase. तो इसका राइट आंसर आ जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें अपन 20, exchange of chromosomal segment between non homologous chromosome is known as. जो नॉन होमोलोगस क्रोमोसोम हैं उनके बीच में यदि फ्रेड-, फ्रेगमेंट्स का एक्सचेंज होता है तो उसे अपन क्या कहते हैं, रेसिप्रोकल ट्रांसलोकेशन। रेसिप्रोकल ट्रांसलोकेशन मतलब एक क्रोमोसोम की जो आर्म है वो ब्रेक होकर अगर दूसरे क्रोमोसोम के ऊपर जाती है और वहाँ की ब्रांच टूटकर अगर दूसरी पे आती है तो दोनों आपस में अपने फ्रेगमेंट्स को एक्सचेंज करते हैं और दोनों हैं वो नॉन होमोलोगस हैं। तो इसी प्रकार के जो फ्रेगमेंट को एक्सचेंज करने की जो प्रोसेस है उसे अपन क्या बोलते हैं, रेसिप्रोकल प्रोसेस बोलते हैं। और ट्रांसलोकेशन अपने पार्ट को एक्सचेंज कर रहे हैं तो उसे अपन कहते हैं रेसिप्रोकल ट्रांसलोकेशन। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा 1। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, the maximum number of chromosomes are found in a plant which belong to. तो जो मैक्सिमम नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स है वो किसमें देखने को मिलता है, ओफियोग्लोसम। ओफियोग्लोसम के अंदर देखने को मिलते हैं 1260 क्रोमोसोम्स। और ओफियोग्लोसम किसका मेंबर है, तो ये मेंबर है टेरिडोफाइटा का। और टेरिडोफाइटा का यहाँ पर एग्जाम्पल दिया हुआ है वेस्कुलर क्रिप्टोगेम्स। तो क्रिप्टोगेम्स कौन सा है, वेस्कुलर क्रिप्टोगेम्स मतलब टेरिडोफाइटा। और ओफियोग्लोसम जो मेंबर है वो किसका है, टेरिडोफाइटा का मेंबर है। नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स कितने होते हैं, 1260 होते हैं। तो इसका राइट आंसर कौन सा आ जाएगा, फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, The activities of all the agencies involve in plant introduction. तो प्लांट इंट्रोडक्शन है जैसे F R I, I A R I, B S I, E T C are coordinated by, जो इनको कोऑर्डिनेटेड या कंट्रोल करता है वो कौन सी जो इंस्टीट्यूट है वो करती है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर आ जाएगा एन बी पी जी आर। तो इसका राइट आंसर कौन सा आ जाएगा? एन बी पी जी आर। तो इसका राइट आंसर है थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए अपन, phenotypic ratio of F two generation in recessive epistasis. तो यहाँ पर जो रेसेसिव एपिस्टेसिस का जो रेशियो पूछा है एफ टू जनरेशन के अंदर, तो वो कौन सा आ जाएगा? Nine C three is to four. अगर यहाँ पर ये डबल रेसेसिव एपिस्टेसिस पूछते तो इसका राइट आंसर आ जाता नाइन इस टू सेवन। लेकिन यहाँ पर पूछा है रेसेसिव एपिस्टेसिस, तो इसमें जो थ्री और जो लास्ट वन है वो दोनों कन्वर्ट हो जाएंगे या जुड़ जाएंगे, तो आ जाएगा फोर, और यहाँ पर राइट आंसर इसका आ जाएगा नाइन रेशियो तीन या रेशियो फोर, तो नाइन थ्री फोर, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा वन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, the most abundant lipid in the cell membrane is. तो सेल मेम्ब्रेन के अंदर सबसे अधिक मात्रा में पाई जाने वाली लिपिड है वो कौन सी होती है? तो उसे अपन कहते हैं, यहाँ पर है फॉस्फोलिपिड। तो सबसे अधिक मात्रा में पाई जाने वाली लिपिड कौन सी है? फॉस्फोलिपिड है। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा टू। ये क्वेश्चन शायद सभी ने राइट ही किया होगा, कॉमन क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए twenty five, precursor of M R N A is. तो जो एम आर एन ए का जो प्रिकर्सर है उसे अपन क्या कहते हैं? हेट्रोजीनियस न्यूक्लियर आर एन ए या एच एन आर एन ए, क्योंकि हेट्रोजीनियस जो आर एन ए है उसके अंदर एक्सोन एंड इंट्रॉन दोनों सीक्वेंस प्रेजेंट होती है। जैसे ही हेट्रोजीनियस से इंट्रॉन सीक्वेंस को अपन स्प्लाइट कर देंगे या अलग कर देंगे आरएनए प्रोसेसिंग के दौरान, और बनने वाली जो सीक्वेंस है वो केवल कोडिंग सीक्वेंस होगी या एक्सोन सीक्वेंस है वो होगी, और एक्सोन सीक्वेंस की बनी हुई जो आरएनए है उसे अपन क्या बोलेंगे? एमआरएनए बोलते हैं। तो जो एमआरएनए का प्रिकर्सर है वो क्या होगा? हेट्रोजीनियस न्यूक्लियर आरएनए। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा वन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, cosmid are the plasmid vector that contain cos site of. तो जो कॉस्मिड प्लाज्मिड जो है या कॉस्मिड अपन कहीं एक वेक्टर है और इस वेक्टर में जो कोसाइट है वो कहाँ से लिया गया है या किसकी प्रेजेंट होती है, तो जो कोसाइट है वो प्रेजेंट होती है लेमडा बैक्टीरियोफेज की। और लेमडा बैक्टीरियोफेज की कोसाइट लिया गया है कि जिसके कारण से जो सर्कुलर है डीएनए वो इजीली जोड़ा जा सके और लेमडा फेज के अंदर भी इसको इंसर्ट किया जा सके। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा fourth, lambda bacteriophage. Next question 27, which of the following genes are functional in all cells at the time for essential activities. कि ऐसा कौन से जीन्स हैं जो सभी सेल्स में और सभी टाइम पर एक्टिवेट रहते हैं या किसी भी सेल्स के एसेंशियल फंक्शंस को मेंटेन करने के लिए वो ऑलवेज एक्सप्रेस होते रहते हैं। तो उस प्रकार के जो जीन्स हैं, जैसे कोई भी अपने जो केमिकल पाथवेज हैं उन पाथवे के अंदर कुछ एंजाइम्स ऐसे होते हैं जो हमेशा एक्टिवेट रहते हैं या हमेशा अपने वर्क करते रहते हैं। उस प्रकार के जो जीन हैं उन एंजाइम्स के लिए रेस्पॉन्सिबल जो जीन्स हैं वो हमेशा एक्सप्रेस होते हैं और एंजाइम्स का फॉर्मेशन करते रहते हैं। उन जीन्स को अपन क्या बोलते हैं, हाउस कीपिंग जीन, कि किसी भी हाउस को मेंटेन करने के लिए रेस्पॉन्सिबल जीन जो हमेशा एक्सप्रेस होते रहते हैं। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर आ जाएगा 1, हाउस कीपिंग जीन। अपन अब देखें 28 question, correct sequence of the sub stage of prophase first meiotic cell division is. तो जो प्रोफेज फर्स्ट है मियोसिस की, उसकी जो सीक्वेंस है उसमें अपन नॉर्मली ये पढ़ते भी काफ़ी देखा हुआ अपना क्वेश्चन है, कॉमन है ये। लेप्टोटिन, जाइगोटिन, पैकाइटिन, डिप्लोटिन और डाइकाइनेसिस, ये इसकी जो पांच सीक्वेंस है या पांच स्टेज है वो सीक्वेंस होती है लेप्टोटिन, जाइगोटिन, पैकाइटिन, डिप्लोटिन और डाइकाइनेसिस। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, the number of genotype produce in the F two generation या F two progeny of a dihybrid cross will be. कि जो जीनोटाइप पूछा है किसका, डाई हाइब्रिड क्रॉस का कितना होगा, तो वो होगा 19, ये मतलब 9, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा 9।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, certain proteins are involved in the folding of nascent polypeptide to form the proper three dimensional structure. मतलब किसी भी जो प्रोटीन, प्रोटीन का सिंथेसिस होता है उस टाइम पे जो न्यू प्रोटीन है उनका एक फोल्डिंग होती है या प्रॉपर फोल्डिंग की जाती है। प्रॉपर फोल्डिंग का मतलब एक फंक्शनल प्रोटीन का फॉर्मेशन करना या प्रॉपर फोल्डिंग करना। तो उसकी प्रॉपर फोल्डिंग कराने के लिए रेस्पॉन्सिबल जो प्रोटीन्स है उस प्रोटीन को क्या कहते हैं? These proteins are known as, तो वो कौन से प्रोटीन्स होती हैं जो प्रॉपर फोल्डिंग कराने के लिए रेस्पॉन्सिबल होते हैं? तो वो होते हैं चैपरॉन्स। तो इसका राइट आंसर कौन सा आ जाएगा? चैपरॉन्स प्रोटीन जो हैं वो उसकी फोल्डिंग को करेक्ट करने के लिए रेस्पॉन्सिबल होती है। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा चैपरॉन या टू। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, the subunit of RNA polymerase involve in initiation of transcription. तो जो आरएनए पॉलीमरेज है involve in initiation of transcription, transcription को इनिशिएट करने के लिए रेस्पॉन्सिबल जो फैक्टर है, प्रोकैरियोट्स के बारे में बात कर रहा है ये, तो प्रोकैरियोट्स में इनिशिएशन करने के लिए रेस्पॉन्सिबल जो फैक्टर है वो कौन सा है? सिग्मा फैक्टर होता है। सिग्मा फैक्टर जब तक बाइंड नहीं होता है ट्रांसक्रिप्शनल इसके ऊपर आरएनए पॉलीमरेज के ऊपर, तब तक वो ट्रांसक्रिप्शन को इनिशिएट नहीं कर पाता है। तो इसे अपन इनिशिएटर फैक्टर कहते हैं। तो वो आ जाएगा सिग्मा फैक्टर, इनिशिएटर फैक्टर। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 32, the type of bond between a pentose sugar and a base. तो जो बेस और जो शुगर है उनके बीच में जो बॉन्डिंग है वो कौन सी होती है? ग्लाइकोसाइडिक बॉन्डिंग है, सीधी सी बात है। शुगर जो है नाइट्रोजन बेस से जुड़ा हुआ है तो उसकी बॉन्डिंग कौन सी होगी? ग्लाइकोसाइडिक बॉन्डिंग होगी। And a bond between two nucleotide, और दो न्यूक्लियोटाइड के बीच में जो बॉन्डिंग होगी वो कौन सी होगी? फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्डिंग होती है। इन डीएनए रेस्पेक्टिवली आर, तो कौन से कौन से दोनों बॉन्ड हो गए? पहला तो हो गया ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड और दूसरा कौन हो गया, कौन सा हो गया? फॉस्फोडाइएस्ट्रिक बॉन्ड। और दोनों ऑप्शन जो है अपने वो थर्ड नंबर ऑप्शन में है, glycosidic bond and phosphodiester bond. तो इसका राइट आंसर आ जाएगा थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 33, how many type of R R N A are present in eukaryotes. तो यूकैरियोट्स में जब अपन राइबो जो आरएनए है उसके बारे में डिस्कस करें तो कौन से कौन से होते हैं? स्मॉल सब यूनिट के अंदर है एटीन एस, लार्ज सब यूनिट के अंदर तीन आर आर एन ए प्रेजेंट होते हैं, twenty eight S, five point eight S और फाइव एस। तो ये चारों जो आर आर एन ए है वो यूकैरियोट्स के राइबोसोम के अंदर प्रेजेंट होते हैं। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा सेकंड।
नेक्स्ट क्वेश्चन चलें 34, Christmas tree effect is found in. जो क्रिसमस ट्री है उस प्रकार की जो मल्टी ब्रांचेज जो निकल रही है उस प्रकार की मल्टी ब्रांचेज कौन से क्रोमोसोम के अंदर देखने को मिलती है? तो जो इसमें अपन देखें लैम्ब्रूस क्रोमोसोम जो है, लैम्ब्रूस क्रोमोसोम में मल्टी फोल्डिंग स्ट्रक्चर देखने को मिलती है और मल्टी फोल्डिंग जो लूप लाइक स्ट्रक्चर होती है वो ट्रांसक्रिप्शनली कैसी होती है, एक्टिव साइट होती है। और वो जो मल्टी लूप वाली जो स्ट्रक्चर है वो कैसे दिखाई देने लगती है, क्रिसमस ट्री के रूप में एक दिखाई, एक कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर दिखाई देती है। तो उसी इफेक्ट को अपन क्या बोलते हैं, क्रिसमस ट्री इफेक्ट देखने को मिलती है। या और ये किस में प्रेजेंट होता है, जो ये स्ट्रक्चर है वो होती है लैम्ब्रोस क्रोमोसोम के अंदर। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा 4। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 35, DNA fingerprinting is a technique to find variation in individual of a population at DNA level. It work on कि जो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग है अपन करते हैं किसी भी दो इंडिविजुअल पर्सन के बीच में डिफ्रेंशिएट करने के लिए, और किसके बेसिस पर उनके कि, किसी भी प्रकार के कोई भी सैंपल मिलता है और सैंपल से डीएनए आइसोलेट किया जाता है, उन, उन डीएनए को दोनों को कंपेयर किया जाता है। तो वो किस प्रकार से बेसिस पे उनको डीएनए को कंपेयर किया जाता है, तो अपना जो मेथड है वो किस पे उसका प्रिंसिपल होता है, the principle of polymorphism in DNA sequence. क्योंकि दोनों जो इंडिविजुअल पर्सन हैं उनके डीएनए के अंदर कुछ वेरिएशन देखने को मिलते हैं जिसे अपन क्या कहते हैं, पॉलीमॉर्फिज्म कहते हैं। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर आ जाएगा the principle of polymorphism in DNA sequences. तो इसका राइट आंसर आ जाएगा 1। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 36, which among the following vector is obtain from Agrobacterium tumefaciens. जो एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियंस है उसका जो वेक्टर है वो कौन सा होता है, टीआई प्लाज्मिड होता है। टीआई प्लाज्मिड मतलब ट्यूमर इंड्यूजिंग प्लाज्मिड, और ट्यूमर इंड्यूजिंग प्लांट जो प्लाज्मिड है वो किससे प्राप्त किया जाता है, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियंस से। और एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियंस जो है वो बैक्टीरिया है वो यूज में लिया जाता है कि जीन को ट्रांसफ़र करने के लिए किसी भी प्लांट्स में। तो प्लांट्स में और इसके द्वारा जो डिजीज़ की कोज की जाती है एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियंस के द्वारा क्राउन गोल डिजीज़ कोज की जाती है। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा टी आई प्लाज्मिड या ट्यूमर इंड्यूजिंग प्लाज्मिड। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा 1।
नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करें तो सभी फ्रेंड्स से रिक्वेस्ट है कि जो भी फ्रेंड असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी कर रहे हैं उन सभी के लिए इस प्रकार के जो क्वेश्चन है जो आरपीएससी अभी पूछ रही है, हो सकता है इसी प्रकार के क्वेश्चन अपने को असिस्टेंट प्रोफेसर के एग्जाम में देखने को मिले। तो ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन जो हैं वो सोल्व करें और इस प्रकार के जो पेपर हैं वो काफ़ी हेल्पफुल होंगे। तो सभी जो फ्रेंड्स हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें, जिसके कारण से मैं कंटिन्यू जो अपनी सीरीज़ है या कंटिन्यू जो पेपर है वो सॉल्यूशन अपन करते रहें या डिस्कस करते रहें। अभी अपन स्टार्ट डिस्कस करते हैं 37 नंबर क्वेश्चन की। In which phase of eukaryotic cell cycle the DNA replication take place. तो जो ये कॉमन सा क्वेश्चन है, डीएनए रेप्लिकेशन जो है वो कहाँ पे होता है? इंटरफेज की एस वन या अपन कहें एस फेज में होता है। तो इंटरफेज की एस फेज के अंदर डीएनए रेप्लिकेशन देखने को मिलता है या डीएनए का सिंथेसिस देखने को मिलता है, इसलिए इसे क्या बोलते हैं अपन एस फेज से डिनोट करते हैं। Next question 38, culture media. Culture media जैसे कोई भी अपन एमएस मीडियम बनाते हैं या वाइट मीडिया बनाते हैं, तो जो कल्चर मीडिया है प्लांट टिश्यू कल्चर के लिए sterilised in an autoclave at, तो जो मीडियम कल्चर अपन बनाते हैं कल्चर मीडिया, उसको अपन ऑटोक्लेव के अंदर क्या करते हैं, स्टरलाइज करते हैं। और वो स्टरलाइज करते हैं तो उसका जो किस लेवल पे स्टरलाइज करते हैं, तो वहाँ पर अपन करते हैं 15 PSI square inch pressure and 121 degree Celsius temperature. तो यहाँ पर उसका जो पार्शियल प्रेशर कितना होता है वो तो होता है 15 और टेम्परेचर कितना होता है 121 डिग्री सेल्सियस। और कितने मिनट के लिए करते हैं अपना 15 से 20 मिनट के लिए इसको 15 पीएसआई के ऊपर मेंटेन करते हैं। तो इसका राइट आंसर कौन सा आ जाएगा, 1 आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, HEPA filter are used in, जो हिपा फिल्टर है वो क्या हो जाएगा, high efficiency particulate air filter. High efficiency particulate air filter जो है वो कहाँ पे लगे होते हैं, तो जो लेमिनार एयर फ्लो बेंच जो है उसके जस्ट सामने लगे होते हैं। और लेमिनार एयर फ्लो में जो हिपा फिल्टर हैं उनकी जो साइज़ होती है वो होती है 0.3 माइक्रोन और इसके पीछे जस्ट एक फ़ैन लगा होता है जिसके कारण से एयर को फिल्ट्रेट करके आगे की तरफ चैम्बर में पास किया जाता है, जिसके कारण से एक माइक्रोब्स फ्री स्टरलाइज एक इन्वायरमेंट क्रिएट किया जाता है, जिसमें अपन कोई भी जो माइक्रोबियल फंक्शन है या प्लांट टिश्यू कल्चर है या माइक्रोब्स कल्चर है उनको अपन परफॉर्म कर सकते हैं और डिजायर रिजल्ट है उसको प्राप्त कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो स्टरलाइज कंडीशन है या माइक्रोब्स फ्री इन्वायरमेंट प्रोवाइड कराने के लिए लेमिनार एयर फ्लो को यूज में लिया जाता है, जिसमें एक हिपा फिल्टर लगा होता है। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा वन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए forty, hairy root disease is caused by. तो जो हेरी रूट डिजीज है वो किसके द्वारा कोज की जाती है? एग्रोबैक्टीरियम राइजोजीन्स। तो जो एग्रोबैक्टीरियम राइजोजीन्स है उसके द्वारा रूट्स में एक डिजीज कोज की जाती है डाइकोटिलेडन प्लांट्स के अंदर, मतलब डिप्लो या अपन कहें डाइकोट प्लांट्स के अंदर। तो hairy root disease is caused by Agrobacterium rhizogenes. तो इसका राइट आंसर आ जाएगा सेकेंड, एग्रोबैक्टीरियम राइजोजीन्स। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में देखिए forty one, the insecti insecticidal या अपन कहें इंसेक्टिसाइड जो हैं, activity of Bacillus thuringiensis is due to. तो जो बेसिलस थुरिंजिएंसिस से जो प्रोटीन या जीन ट्रांसफ़र किया गया था बीटी कॉटन के अंदर, तो उसमें कौन सी प्रोटीन जो प्रेजेंट होती है जो इंसेक्ट को किल करता है, तो उसमें प्रोटीन होती है cry protein protoxins. Cry protein protoxins जो नॉर्मल कंडीशन में एक प्रोटॉक्सिन होती है, और प्रोटॉक्सिन जैसे ही इंसेक्ट की जो गट है या इंटेस्टाइन है उसके अंदर जाती है, जाते ही वो क्या हो जाती है, ब्रेक हो जाती है, जिसके कारण से वो टॉक्सिन में कन्वर्ट हो जाती है। और टॉक्सिन में कन्वर्ट होते ही इंटेस्टाइन जो है वो वाटर एब्जॉर्प्शन को बंद कर देती है, और वो इंटेस्टाइन में वाटर अधिक एक्यूमुलेट होने के कारण से वो फट जाती है, जिसके कारण से इंसेक्ट की डेथ हो जाती है। तो यहाँ पर जो थुरिंजिएंसिस के द्वारा जो जीन ट्रांसफ़र किया गया है वो जीन कैसा है या किस प्रकार के प्रोटीन को कोड करता है, तो यहाँ पर करता है क्रिस्टल प्रोटीन प्रोटॉक्सिन्स, तो क्राई प्रोटीन प्रोटॉक्सिन्स। तो इसका राइट आंसर आ गया फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए forty two, plastome is a, तो प्लास्टोम क्या है? Plastome is a DNA of chloroplast. DNA जो है वो क्लोरोप्लास्ट में जो प्रेजेंट होता है उसे अपन क्या बोलते हैं, प्लास्टोम बोलते हैं। और प्लास्टोम जो कैसा होता है, एक सर्कुलर, या अपन कहते हैं प्लास्टिड से बना हुआ टर्म है कि DNA, circular DNA present in plastid is known as plastome. तो प्लास्टोम है डीएनए ऑफ क्लोरोप्लास्ट, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा फोर्थ, जो कैसा होता है, सर्कुलर डबल स्टैंडर्ड डीएनए होता है।
Next question 43, Roundup Ready, Roundup Ready soybean is resistant to. तो जो राउंड अप रेडी है सोयाबीन वो रेजिस्टेंट किसके लिए होता है? ग्लाइफोसेट। ग्लाइफोसेट के लिए कैसा होता है? रेजिस्टेंट होता है। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा 1, ग्लाइफोसेट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 44, which of the following is used as sterilization agent. तो जो भी प्लांट टिश्यू कल्चर के अंदर जो बायोलॉजिकल मटेरियल है, कोई भी एक्सप्लांट है, जैसे प्लांट की स्टेम है, प्लांट की लीव्स है, जिनको अपन ऑटोक्लेव के अंदर स्टरलाइज नहीं कर सकते, उनको अपन केमिकली ट्रीटमेंट करते हैं। तो जो केमिकली ट्रीटमेंट है वो किसके द्वारा किया जाता है? तो यहाँ पर अपने एक ऑप्शन दे रखा है सोडियम हाइपोक्लोराइट। सोडियम हाइपोक्लोराइट को केमिकली स्टरलाइज करने के लिए यूज में लिया जाता है। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा third, sodium hypochlorite. Next question देखें 45, transgenic plants can act as living bioreactor for the expensive production of chemical and pharmaceuticals, this is known as. तो जो कोई भी प्लांट ट्रांसजेनिक प्लांट्स है जो कोई केमिकल्स का प्रोडक्शन करता हो या किसी प्रोटीन की विशेष मेडिसिनल प्रोटीन्स का या अपन विशेष मेडिसिन का प्रोडक्शन करती हो इन हाई अमाउंट के अंदर, एक्ट एज ए बायोरिएक्टर। जैसे बायोरिएक्टर अपन पता भी बायोरिएक्टर क्या है, एक टैंक होता है जिसके अंदर अधिक संख्या के अंदर या अधिक अमाउंट के अंदर अपन किसी भी केमिकल का प्रोडक्शन कर सकते हैं, माइक्रोब्स का कल्चर कर सकते हैं, तो वो बायोरिएक्टर है। उसी प्रकार से यदि ट्रांसजेनिक प्लांट्स को यूज में लिया जाए, अधिक अमाउंट के अंदर मेडिसिनल प्राप्त किया जाए, उनके अंदर प्रोडक्शन किया जाए, तो उस प्रकार की जो कल्चर मेथड है या उस प्रकार का जो मेथड है उसे अपन क्या बोलते हैं, मॉलिक्यूलर फार्मिंग बोलते हैं। तो ये है मॉलिक्यूलर फार्मिंग। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा 3। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 46, resistance to herbicide glyphosate has been achieved through transgenesis by using which of the following gene. तो जो कौन सा जीन है जिसको यूज में लिया गया था, किसके प्रति रेजिस्टेंट, हर्बिसाइड को रेजिस्टेंट, ग्लाइफोसेट को ग्लाइफोसेट के प्रति रेजिस्टेंट बनाने के लिए। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा ग्लाइफोसेट, ग्लाइफोसेट डिहाइड्रोजिनेज। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 47, the technology use in producing transgenic organism is called. जो ट्रांसजेनिक ऑर्गेनिज्म है उसको प्रोड्यूस करने के लिए जो मेथड है वो कौन सा है? तो रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी मेथड है, जिसके द्वारा अपन किसी भी डिजायर्ड डीएनए को किसी भी डिजायर्ड डीएनए के साथ में अपन जोड़ सकते हैं तथा डिजायर्ड डीएनए को किसी भी ऑर्गेनिज्म या प्लांट के अंदर इंसर्ट कर सकते हैं तथा डिजायर्ड प्रोडक्ट को प्राप्त कर सकते हैं। कौन से मेथड के लिए या कौन से मेथड से ये सभी चीज़ें पॉसिबल है? तो वो है रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, pest resistant plant of tobacco were produced by. तो जो पेस्ट रेजिस्टेंट जो प्लांट है, कौन सा प्लांट? टोबैको, उसको किस मेथड के द्वारा प्रोड्यूस किया गया था? तो उसको प्रोड्यूस किया गया था आरएनए इंटरफेरेंस के द्वारा। आरएनए इंटरफेरेंस किसे कहते हैं? कि कोई भी ऐसा आरएनए हो या कोई भी एमआरएनए हो जो किसी विशेष प्रकार के प्रोटीन का प्रोडक्शन करती हो या हानिकारक हो या किसी प्रकार की भी हो, उसको सप्रेस करने के लिए उसके अगेंस्ट में यदि कोई एक ऐसा आरएनए सिंथेसिस किया जाए जो उस आरएनए के साथ में डबल स्ट्रैंड आरएनए बना ले और उस आरएनए के एक्सप्रेस होने को ब्लॉक कर दे, तो उसे पर, उसे क्या कहते हैं अपन? आरएनए इंटरफेरेंस कहते हैं या आरएनए आई कहते हैं। इस मेथड के द्वारा अपन पेस्ट रेजिस्टेंट टोबैको बनाया गया है। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा third, RNA interference. Next question देखें, When cell culture are maintained in liquid culture media they are called. तो किसी भी प्लांट टिश्यू कल्चर की अपन बात करें जो किसमें कल्चर कर रहे हैं अपन, लिक्विड के अंदर कल्चर कर रहे हैं, और लिक्विड में सिंगल सेल आइसोलेशन के भी कल्चर किया जाता है, और लिक्विड मीडियम में यदि अपन किसी भी प्लांट टिश्यू कल्चर को कल्चर करते हैं तो उसे अपन क्या करते हैं, हो सकता है प्लांट टिश्यू कल्चर भी हो, हो सकता है माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी कल्चर हो, तो उस प्रकार के जो लिक्विड मीडियम है उसमें कल्चर करते हैं तो उसे कहते हैं अपन सस्पेंशन कल्चर। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा suspension culture fourth. Last 50 question, coenocytic fungus found growing specially on horse dung. तो जो सिनोसाइटिक फंगस है जो स्पेशली हॉर्स डंग के ऊपर ग्रोथ करता हो, ये शो करता हो, तो उसका राइट आंसर आ जाएगा पाइलोबोलस, क्योंकि पाइलोबोलस जो है वो एक डंग के ऊपर ग्रोथ करता है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर आ जाएगा पाइलोबोलस।
इस प्रकार से आज के लिए अपन जो ACF का जो पेपर है बोटनी का, उसमें अपन 50 क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करें हैं। और जो भी स्टूडेंट्स या जो फ्रेंड्स हैं जो ACF का पेपर बोटनी सब्जेक्ट से दिया है वो इस वीडियो को ज़रूर देखें और किसी भी प्रकार के कोई डाउट हो या कोई रॉन्ग आंसर लगे तो उससे रिलेटेड आप कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट ज़रूर करें और सजेस्ट कीजिए।